नमस्ते प्रीती की रसवई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे वेज कटलेट सूजी का वेज कटलेट बनाएंगे इसमें हम आलू बिल्कुल यूज नहीं करेंगे और चीज भरके बनाएंगे तो यह बहुत टेस्टी है तो चलिए हम बनानाय स्टार् लेंगे और कडाई में दो कप पानी डालेंगे एक कप सूजी के लिए हम दो कप पानी लेंगे और इसमें आधा चमच जीरा डालेंगे और एक टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे और आधा चमच घीशा हुआ अधरक डालेंगे और आधा गरम मसाला डालेंगे आ चमज और नीक निकल्ष चमज काली मिस्ट डालेंगे और एक प्राइगी डालेंगे मैगी मसाला अपसेणल है इन सब को मिक्स करेंगे और पानी में अबादाय देंगे और स्वादानसर नमक डालेंगे महट डालेंगे 1 4 cup स्वीट कॉंन डालेंगे 1 1,5 cup रीमिला मिर्च 1- 1 स्वीट कॉंण दालेंगे न्याचे समले मिर्च 1 दीन से स्वीड काट माणय है बारीक कट हैdy की त्युक्षी मेरा ल्याचाएं सिम्ला मिर्च निलेंगे ले ठीक Notốn कल वा एक का बहता है करिए 30-40 शेकेंट के लिए हम चलाएंगे इसको और झाल देंगे आम हम इसको चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे और फिर आभ हम यहां गैस बन करेंगे और फिर अब हम ढग देंगे 5 मिनट के लिए हमारी सूझ अच्छे से फुल जाएगी और देखिए हमारा सुझी फुल चुका है अब हमिस्को एक बॉल में लेंगे और हातों में तेЛ लगाएंगे और इसको थोड़ा चिकना कर लेंगे, और इसको अच्छे से मिला देंगे, देखिए हमारा हो गया, अब हम इसको साइट करेंगे, थोड़ा और अच्छे से थंडा हो जाए, तब तक हम सलरी बना लेते हैं, यह हमारा 2 टेबिली स्पून मैदा है, इसमें 140 टी स्पून डालें जाएंगे तब इसको मिक्स करेंगे, और अब हम पानी डालते हुए इसको अच्छे से इसका गोल बना लेंगे, इसमें हमें, घोल बनाने में हमें आधा कप पानी लगा है, और यह देखिए अग्दम पतला गोल है, ऐसा ही हमें घोल चाहिए, और अब हम चलते हैं, कर देंगे देखिए यह हमारा टिक की बन गया और देखिए आप ऐसा भी बना सकते हैं और अब हम एक अलग सेप में बनाएंगे यह हैं कटिलेट जैसा सिलेंडर सेप में हम बनाएंगे ऐसा बना सकते हैं इसे हाथों से रूल करते हुए ऐसे अंगली से दबा देंगे और दे तो ऐसे गोल लडू जैसा भी बना सकते हैं, पर हम इसमें थोड़ा चीज भरेंगे, तो बीच में हम गड़ा करेंगे, और गड़ा करके इसमें हम चीज भरेंगे, देखिए ऐसे बीच में हम चीज रख देंगे, और एसे अंगोठे से दबाते हुए, इसको हम उपर ले आए आपको जैसा पुसीब भाथ सकते हैं कोईBlack में डिप करने आप पूर फिर अब हम इसको चै DH कोट कर Sen जंडि कोट कर लेंगेह और इसके जगां पर इसके जगेपर आप bread क्रम्स भी योज कर सकते हैं उससे भी कूरपरा होता है और सूजी से भी कुरकुरा होता है देखिए ऐसे ही हम बना लेंगे और एक हम ये सेवई वाला बनाएंगे तो ये देखिए हमने ये सेवई लिया है और ये हमने मोटा वाला सेवई लिया है आप चाहें तो बारिक वाला आता है तो वो ले सकते हैं वो और अच्छे से चिपक जाता है, तो देखिए, ऐसे ही हम चिपका लेंगे, और देखिए, ये भी अच्छा लगता है, देखिए, कितना प्यारा लग रहा है देखने में, और ऐसे हाथों से चिपका देंगे, चारो तरफ से, ताकि हमारा तेल में जाए, तो खुलेना, तो ऐसे ही हम बना लेत यह हमारा गरम हो चुका है, 3-4 मिनट हो गया गरम होते हुए, अब हम एक एक करके डालेंगे, पहले हम यह सेवई वाला डालेंगे, और फिर अब हम इसको अलटते पलटते हुए गोल्डेन ब्राउन होने तक सेख लेंगे, और इसको हम मीडियम आज पे तले हैं, इसको सेखन सूजी वाला तल लेंगे, एक एक करके डालेंगे, और इसको भी हम अच्छे से तल लेंगे, इसको भी आपको तलने में 5-6 मिनट लग जाएगा, और यह मीडियम आज भी हम तल रहे हैं, पर यह गोल्लेन ब्राउन नहीं होगा, गोल्लेन ब्राउन करेंगे तो सूजी आप में कितना बढ़िया, इसको बच्चे बड़े, बहुत मन से खाएंगे, और बहुत पसंद से खाएंगे, और आपको मिलेंगी तारिफे ही तारिफे, और देखिए, आप हम इसको तोड़के दिखाते हैं, साधा वाला, देखिए, यह भी कितना अच्छा बना है, और यह ची अच्छा लगे तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब करना ना भूले, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाई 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 एंटिप केर,